नमस्कार दोस्तों, ये है newly launch Hero Glamour XTec 125 BS6 का drum variant glossy black colour के साथ। हीरो ने glamour xtec को न्यू लॉन्च किया है। ड्रम और डिस्क दो वेरिएंट में mobile Bluetooth connectivity, GPS, smart feature और भी कई नए फीचर्स इसमें दिए गए हैं। अब इसकी कीमत भी नॉर्मल glamour से लगभग चार हज़ार रुपये बढ़ गई है। इसमें क्या क्या बदलाव हुए हैं, नए फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम इसके फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। तो इसकी जो हेडलाइट है वो पूरी की पूरी चेंज हो चुकी है और यहाँ पर आपको ब्लैक कलर का विंडशील्ड का ग्लास मिल जाता है और यहाँ पर इसके ऊपर हीरो का थ्री में लोगो दिया गया है और इसका जो वाइजर है वो भी पूरा का पूरा चेंज कर दिया गया है। नीचे की साइड में व्हाइट कलर का स्टिकर मिल जाता है और यहाँ पर आपको वही पुराने वाले बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल्स का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि एक नया फीचर्स इस बाइक में ऐड किया गया है। और यहाँ पर आपको फुली एलईडी का सेटअप देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप इसकी रोशनी को देख सकते हो, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रही है। और इसके नीचे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको glossy black फिनिश में इसका फ्रंट वाला मडगार्ड मिल जाता है। इसके ऊपर आईबीएस का लोगो मिल जाता है। इसमें इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है। इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं। और इसके फ्रंट वाले टायर के साइज़ की बात करें तो यहाँ पर अस्सी सौ अठारह का टायर साइज़ मिल जाता है और इसमें ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। इसके एलॉय व्हील्स के ऊपर glamour की स्टिकरिंग मिल जाती है और यहाँ पर आपको व्हाइट कलर की लाइनिंग भी देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रही है। और यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके सबसे बड़े बदलाव की। तो इसका जो मीटर कंसोल है वो पूरा का पूरा चेंज कर दिया है। पहले इस बाइक में एनालॉग और डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल मिलता था, लेकिन अब इसमें जो है फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल दे दिया है, जो कि इस बाइक को काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहा है। और यहाँ पर आपको जो है इंजन की malfunction light, turn signal indication light की दी गई है। और यहाँ पर आपको जो है I three S की इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पर गियर की न्यूट्रल लाइट और यहाँ पर मेन हेडलाइट की इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। और इसके साइड में साइड स्टैंड की इंडिकेशन लाइट दी गई है। और यहाँ पर आपको जो है आरपीएम की रीडिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको गियर पोजीशन इंडिकेशन देखने को मिल जाता है, जो कि महंगी महंगी बाइकों में भी नहीं मिलता है। यहाँ पर किलोमीटर पर आवर की स्पीड और यहाँ पर किलोमीटर की रीडिंग दी गई है और यहाँ पर फ्यूल की रीडिंग दी गई है। और यहाँ से आप इसके ट्रिप को देख सकते हो। यहाँ पर और यहाँ पर आप रियल टाइम एवरेज भी चेक कर सकते हो कि आपकी बाइक कितना माइलेज दे रही है। और यहाँ पर वॉच और कैलेंडर का ऑप्शन भी दिया गया है। और इसकी दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का ऑप्शन मिल जाता है। अब आप अपने मोबाइल को ब्लूटूथ से कनेक्ट करके इसके सारे नए फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हैं और इसमें जीपीएस को इनेबल करके टर्न बाय टर्न आप अपनी डेस्टिनेशन पर जा सकते हैं, जो कि बहुत सारे नए फीचर्स इसमें ऐड किए हैं, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव हैं। और इसके दूसरे नए फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट मिल जाता है। पहले glamour में मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट नहीं मिलता था। और यहाँ पर इसकी जो हैंडल बार रोड है वो ब्लैक कलर की दी गई है और जो साइड मिरर है वो भी आपको वही पुराने वाले मिल जाते हैं। यहाँ पर passing switch, low beam, high beam switch और यहाँ पर आपको इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच नीचे की साइड में देखने को मिल जाता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर I three S का स्विच दिया गया है और इसके नीचे की साइड में सेल्फ का स्विच दिया गया है। इसको साइड प्रोफाइल से देखने पर इसके जो स्टिकर और जो ग्राफिक्स हैं वो टोटली चेंज कर दिए गए हैं और इसके नीचे की जो थीम है वो ब्लैक कलर की दी गई है और इसके फ्यूल टैंक के काउल के ऊपर glamour का थ्री में लोगो दिया गया है। पहले इसमें थ्री में लोगो नहीं मिलता था, यहाँ पर वाइट कलर की स्ट्रिप मिल जाती है और वाइट कलर के ग्राफिक्स भी मिल जाते हैं और यहाँ पर प्रोग्राम्ड एफआई की बैजिंग मिल जाती है और यहाँ पर I three S का स्टिकर दिया गया है। यहाँ भी आपको वाइट कलर का कॉम्बिनेशन मिल जाता है और इसके सीट काउल के ऊपर भी हीरो का स्टिकर दिया गया है वाइट कलर का। और इसके पीछे वाले टायर के साइज़ की बात करें तो अस्सी सौ अठारह का टायर साइज़ दिया गया है और इसके एलॉय व्हील्स के ऊपर glamour की ब्रांडिंग मिल जाती है और वाइट कलर की स्ट्रिप देखने को मिल जाती है। इसके पीछे वाले सस्पेंशन की बात करें तो five step adjustable hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं और इसके पीछे की साइड में 130 mm की ड्रम ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ से आप इसके पीछे वाले टायर की ग्रिप को देख सकते हो और यहाँ पर आप जो है इसके पीछे वाली टेल लैम्प को देख सकते हो जो कि एलईडी की दी गई है और यहाँ भी आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा, वही पुराने वाले इंडिकेटर यहाँ भी आपको देखने को मिल जाते हैं। और इसके ऊपर की साइड में आपको जो है मैट फिनिश मिल जाती है जिसके ऊपर हीरो का स्टिकर दिया गया है और यहाँ पर आपको जो है ग्लॉसी फिनिश में जो है ग्रैब हैंडल मिल जाता है जो कि ब्लैक कलर का है। इसकी सीट की क्वालिटी की बात करूँ तो इसकी जो सीट की जो क्वालिटी है वो पहले से काफ़ी अच्छी और काफ़ी बेहतर दी गई है। अब इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ भी आपको सेम स्टिकर और ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं जो कि डुअल टोन कलर में दिया गया है इसके पीछे की साइड। और यहाँ भी आपको I three S का लोगो देखने को मिल जाता है और इसके जो फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 10 लीटर की दी गई है, 10 लीटर की दी गई है। और इसके पीछे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है सीट का लॉकर देखने को मिल जाता है इसके नीचे की साइड में। और यहाँ पर आपको कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड दिया गया है और यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है और इसका जो चेन सेट कवर है वो फुली कवर्ड दिया गया है जो कि प्लास्टिक का है, जो कि बिल्ड क्वालिटी में काफ़ी मजबूत दिया गया है। और यहाँ पर आपको जो है एडजस्टेबल फुटरेस्ट भी मिल जाता है और साइड स्टैंड और मैन स्टैंड दिए गए हैं। और इसकी साइड स्टैंड के ऊपर एक इंजन कट ऑफ का सेंसर दिया गया है जो कि एक नया फीचर्स इस बाइक में ऐड किया गया है। और यहाँ पर फाइव स्पीड गियर बॉक्स दिया गया है। इसके इंजन का जो कलर है वो फुली ब्लैक कलर का दिया गया है जिसके ऊपर हीरो की ब्रांडिंग दी गई है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें 124.7 सीसी का air cooled four stroke two valve B S six fuel injected engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 10.84 पी एस की 7500 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.6 एनएम का 6000 आरपीएम पर। और इसका कर्व वेट है 122 केजी। इसके एडिशनल फीचर्स की बात करें तो इसमें दिया है ऑटो सील ट्रायल 92 mm का राइट Smart features दिया है और side stand engine cut off sensor भी मिल जाता है। और इसमें आपको जो है एक एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिल जाता है बैंक एंगल सेंसर का। अगर आपकी बाइक गिर जाती है तो इसका जो इंजन है वो ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। और इसके इंजन की दूसरी साइड चलें तो यहाँ भी आपको जो है हीरो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको जो है इंजन ऑयल का फिल्टर और इंजन ऑयल का कैप और यहाँ पर ब्रेक पैड और एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया और 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है। और यहाँ पर किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है और यहाँ पर प्रोग्रामेड एफआई की बैचिंग भी मिल जाती है। यहाँ पर स्पार्क प्लग दिया गया है और यहाँ पर एक सेंसर दिया गया है और यहाँ से आप इसके फ्यूल इंजेक्टेड सिस्टम को देख सकते हैं। इसके माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आपको 60 से पैंसठ किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। और इसके इंजन के हेड के ऊपर एक ऑक्सीजन सेंसर देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है इसके एग्जॉस्ट के ऊपर एक कैटेलिटिक कन्वर्टर देखने को मिल जाता है, जिसके ऊपर एक मेटल की प्लेट दी गई है और इसके नीचे की साइड में आपको प्लेट देखने को मिल जाती है, जो कि सेफ्टी फीचर्स के हिसाब से लगाई गई है, जिससे आपके जूते चप्पल और पैर ना जलें। और इसके एग्जॉस्ट के ऊपर आपको एक ग्लॉसी फिनिश में ब्लैक कलर की मेटल की प्लेट देखने को मिल जाती है। इसके एग्जॉस्ट में जो है कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, वही पुराना वाला एग्जॉस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुना देता हूँ। तो सबसे पहले हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बाइक स्टार्ट हो चुकी है, तो अब मैं आपको इसके इंजन का साउंड सुना देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके इंजन का साउंड सुन सकते हैं दोस्तों। जैसा कि इसका जो इंजन है वो काफ़ी रिफाइंड इंजन है और काफ़ी साइलेंट इंजन है। अब मैं आपको इसके एग्जॉस्ट का भी साउंड सुना देता हूँ। तो यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट का भी साउंड सुन सकते हो। तो आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके ऑन रोड प्राइस की। तो इसके ड्रम वेरिएंट का ऑन रोड प्राइस है hero glamour xtec का पचानवे हज़ार नौ सौ पचास रुपये। अगर आप इसको डिस्क वेरिएंट में लेते हैं तो इसकी ऑन रोड कीमत है एक लाख एक हज़ार दो सौ रुपये। दोनों वेरिएंट में पाँच हज़ार रुपये का फ़र्क है। ये ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताया है Cynosure Hero Madhyamgram Kolkata showroom का। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का glamour xtec का दोनों वेरिएंट का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।